हेलो एवरीवन, जैसा कि आपको थंबनेल से पता चल गया होगा कि आज मैं बनाने जा रही हूँ एक dollcake. और dollcake बनाने के लिए हमें जो चाहिए ये है वो doll mould and this is beater. ये बीटर प्रेस्टीज कंपनी की है, इससे cake बहुत अच्छे से बीट होती है। आपको 400 वॉट की लेनी है beater. And this is butterscotch crush, जो मैं cake बनाने के टाइम यूज़ करूँगी फ्लेवर के लिए। And most important thing butterscotch essence, जो कि आपके ब्रेड में फ्लेवर लाएगा, मतलब जो आप प्रीमिक्स जब घोलोगे तो उसमें ऐड करना है। And this is most important thing doll. And ये है वैनिला प्रीमिक्स और ये रोज़ स्टैंड है, अगर इसकी ज़रूरत पड़ी तो हम यूज़ करेंगे। और आज मैं सिंपल थिंग आपको बताने वाली हूँ और सिंपल तरीके से मैं आपको बताने वाली हूँ। नो टर्न टेबल, कोई ज़्यादा खर्च नहीं, और सिंपल एक इडली बर्तन में आप ये cake बना सकते हैं घर पर। तो सबसे पहले आपको करनी क्या है, सारे मटेरियल आपको पहले इकट्ठा कर लेना है जो भी आपको cake बनाने में यूज़ होगा, because वो एक साथ रहेंगे ना तो फिर आपको इजी होगी। तो ये स्पैचुला मैंने ले लिया, नोज़ल बैग, और अभी गैस ऑन कर ली। अभी मैं इसको प्री हीटिंग के लिए चढ़ाऊँगी ये इडली स्टैंड को। तो इसको आपको पंद्रह मिनट पहले, cake बनाने से पहले पंद्रह मिनट आपको गैस पे रखनी है, बिल्कुल सिम करके, तेज़ बिल्कुल भी नहीं, एकदम जो ज़ीरो पे गैस स्टोव की जो स्विच रहती है आपको वहीं पे करनी है। और ये आप हल्के हल्के देखोगे स्टीम उसमें आने लगेगी। <clears throat> सॉरी, थोड़ी कोल्ड हो गई है मुझे। और ये मैंने उस पर रख दिया स्टैंड, इस मोल्ड को मैं इस पर रखूँगी। बट क्या हो रहा था, ये जो स्टैंड की जो अंदर में सर्कल आपको दिख रही है वो थोड़ी बड़ी है, जिससे कि जो मेरी doll मोल्ड है वो अंदर जा रही थी। तो फिर मैंने इस पर रख दिया एक कटोरी, बट ये कटोरी में भी प्रॉब्लम आ गई बिकॉज़ ये कटोरी बहुत ज़्यादा ऊपर हो रही थी, जिस वजह से ढक्कन नहीं लग रही। तो फिर मैंने सिंपली एक प्लेट रख दिया, जो कोई भी आप छोटी सी प्लेट ले लो, तो उस प्लेट पे आप मोल्ड को पहले रख के देख लो एडजस्ट हो रहा है या नहीं, और एक बार ढक्कन लगा के कवर करके देख लीजिए, बिकॉज़ बिकॉज़ जो हमारी cake पकेगी वो बिल्कुल स्टीम में ही पकेगी।
तो सबसे ज़्यादा आपको ध्यान रखना है कि बिल्कुल लो स्विच पे रख के आपको प्री हीटिंग के लिए रखनी है और फिर आपको अपना बैटर रेडी करनी है। तो ये मैंने उसका कवर लगा दिया। ये मेरी न्यू है, इसलिए थोड़ी सी एडजस्ट करने में मुझे प्रॉब्लम हो रही थी। अब यहाँ पे मैं लूँगी मोल्ड। मोल्ड में ऐड करूँगी ये वैनिला प्रीमिक्स। आप बटर स्कॉच बनाओ या फिर पाइनएप्पल फ्लेवर बनाओ या स्ट्रॉबेरी फ्लेवर बनाओ, इन सब भी चीज़ में आपको वैनिला प्रीमिक्स ही लगेगी। तो सिंपली मैंने क्या किया है, वैनिला प्रीमिक्स लिया, उसमें मैं ऐड कर रही हूँ वन और two spoon refine oil without smell, जिससे कि आपकी क्या है स्पॉन्ज जो बनेगी वो थोड़ी सॉफ्ट होगी। तो इसमें आपको कोई भी एक स्मेल वाला ऑयल नहीं लेना है, मस्टर्ड ऑयल बिल्कुल भी नहीं लेनी है, घी भी नहीं लेनी है, because घी क्या होता है फ्रिज में रखने से वो जम जाते हैं। और इसमें मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि मैं बटर स्कॉच फ्लेवर बना रही हूँ, तो इसमें मैंने ऐड किया है बटर स्कॉच एसेंस। अब इसको मैं मिक्स कर रही हूँ। तो ये जब अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो इसके जितने भी लम्स रहेंगे वो ख़त्म हो जाएंगे। तो आपको मिक्स करने में पाँच से दस मिनट लगेंगे, बट हाँ आपको ज़्यादा फास्ट भी इसको नहीं करनी है और ज़्यादा स्लो भी नहीं करनी है, एक नॉर्मल तरीके से आपको मिक्स करनी है। आफ्टर that इसमें आप बटर पेपर ऐड करोगे। अगर बटर पेपर नहीं है तो simply A four size paper है, आप उसको कट कर लीजिए, रिफाइन ऑयल अच्छे से लगा दीजिए और फिर जो आपने बैटर रेडी किया था उसमें आप सारा ही डाल दीजिए अच्छे से। फिर उसको क्या करनी है, ये जो आपने कवर किया था ढक्कन को, वो ढक्कन हटाना है और जो आपने मोल्ड रेडी किया था doll के लिए, जो आपने बैटर रेडी किया है वो हम इसके अंदर डालेंगे। तो आप देख सकते हैं ये थोड़ी रेड दिख रही है because वो प्रीहीट हो चुकी है एंड रेडी है अब हमारा बैटर डालने के लिए। तो अब हम इसमें अपना बैटर डाल रहे हैं। अब इसको क्या करना है, सिंपली वो हीट हो जाती है, इस वजह से आपको क्या करनी है, हाथ से बिल्कुल भी नहीं टच करना because आपके हाथ जल सकती है। इसलिए एक मोटे कपड़े से या टॉवल से आपको होल्ड करना है उसका कवर। फिर आपको अगर हाफ़ पाउंड का या हाफ़ केजी की cake बन रही है तो आपको इसको छोड़ना है ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव मिनट्स। तो ये टाइम देखिए मैं शाम में बना रही थी तो थ्री नाइनटीन हो रही है, तो मैंने इसको थ्री फोर्टी फाइव तक बनाया था।
फिर आपको करनी क्या है कि एक स्टील की बर्तन लेनी है जिसमें हम cake को क्या करेंगे, बीट, आई मीन cake नहीं, क्रीम को हम बीट करेंगे। तो यहाँ फ्रीज़र, डीप फ्रीज़र में क्रीम को रखा जाता है ताकि वो मेल्ट ना हो, बिकॉज़ ये इतनी जल्दी मेल्ट हो जाती है कि आप बिलीव नहीं करोगे कि अभी आइस जमी हुई है और ये तुरंत ही मेल्ट हो जाती है। तो इसको फटाफट से स्टील के बर्तन में ही निकालनी है, प्लास्टिक के बर्तन में नहीं। तो cake की क्रीम मैंने बीट कर लिया और ये देखिए ब्रेड बन के रेडी है। cake कितनी सॉफ्ट और कितनी कहीं से भी कोई जली नहीं है। हाँ, मैंने इसको थोड़ा ज़्यादा ही ब्राउन किया है बिकॉज़ मुझे ये टेस्ट थोड़ा ज़्यादा पसंद है। अभी मैं इसको क्या करूँगी, cake स्टैंड पे, स्टैंड नहीं, उसको हम लोग प्लेट कहेंगे, ठीक है। cake प्लेट पे रख के इसको थ्रेड से या सिंपली आप प्लेट में रख के इसको थ्रेड से कट करनी है। मतलब चारों तरफ आप चाकू लगा के और थ्रेड उसमें आपको फंसा देना है और क्रॉस में ऐसे हल्के हाथों से खींचनी है, तो बहुत अच्छे से आपकी cake कटिंग हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं मैंने थ्री लेयर में इसको कट किया है और कितनी सॉफ्ट और कितनी अच्छी लग रही थी। पता है सबसे अच्छी चीज़ें क्या है, इसकी खुशबू इतनी अच्छी लगती है, इतनी अच्छी लगती है कि आपको नहीं पता, इसलिए नहीं खा रही थी। बट एनीवेज, यहाँ पे cake क्रीम बीट हो गई और ये मैंने बनाया है सिरम <clears throat> शुगर और क्रश को ऐड करके। अभी ये शुगर को मैंने cake पे डाला, cake ब्रेड जो है उस पर मैं ऐड करी और जो क्रीम हमने बीट किया था, आपको cake ऐसे बीट करना है कि बीट करते करते क्या होगा कि वो जब आप बर्तन को उल्टा करोगे ना तो क्रीम ज़रा सा भी नीचे नहीं जाएगा। तो इसमें ऐड कर दिया मैंने बटर स्कॉच क्रश। फिर मैंने सेकेंड लेयर उस पर डाला बिकॉज़ मैं बना रही हूँ dollcake. तो आप जितना ज़्यादा उसमें फ्लेवर डालोगे उतनी अच्छी टेस्ट आएगी, बट हाँ लिमिट में ही होनी चाहिए कुछ भी चीज़, अकॉर्डिंग टू कस्टमर्स चॉइस या आपकी चॉइस। तो फिर यहाँ पे मैं फिर से क्रीम ऐड कर रही हूँ और अब यहाँ पे क्या हुआ था, बटर स्कॉच क्रश देखिए कितना ज़्यादा गिर गया था मेरे से गलती से। तो आपको पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, आप जो फर्स्ट लेयर है आप उस पर उठा के हल्के हाथों से ऐड कर दीजिए और जो आपके बचे हैं बटर स्कॉच क्रश उस पर ही आप लगा दीजिए। इस साइड में आपको लगाना नहीं है, वो एक्चुअली मैंने गलती से लगा दिया था। एक्चुअली मुझे गलती से नहीं, मुझे पसंद है थोड़ा फ्लेवर, इस वजह से मैंने उस पर ऐड कर दिया था। फिर आपको सिंपली उस पर थोड़ा सा क्रीम डालना है ये आपको पलट के रखनी है बिकॉज़ आपको dollcake तो doll का एक फ्रॉक लुक होना चाहिए। फिर आपको यहाँ पे क्रम कोटिंग करनी है। जो भी हम ब्रेड को चारों तरफ़ से कवर करते हैं या ढकते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं क्रम कोटिंग। तो क्रम कोटिंग या तो आप बहुत ज़्यादा क्रीम से करो या तो आप कम क्रीम से, क्योंकि आपको उसके ऊपर डिज़ाइन बनानी है। यहाँ क्रीम में मैंने ऐड कर दिया पिंक कलर। अब यहाँ पे आप देख सकते हो क्रम कोटिंग के बाद मैं यहाँ cake doll को डेकोरेट कर रही हूँ विदाउट टर्न टेबल। तो आपको ऐसा कुछ नहीं है कि आपके पास टर्न टेबल होना चाहिए या ये होना चाहिए, बट हाँ जो चीज़ें बेसिक है वो आपके पास होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ cake doll की बहुत प्यारी फ्रॉक और पिंक गर्ल्स की फेवरेट होती है, इसलिए cake मतलब cake का फ्रॉक तो आप कैसे भी बना सकते हो, doll है आपकी या चॉइस जो भी बच्चों की रहती है, बट पिंक सबको पसंद आती है। तो मैं यहाँ पे पिंक doll बना रही हूँ। तो उसकी ड्रेस इतनी प्यारी लग रही थी उसको, मतलब आप अपने अकॉर्डिंग भी उसको जैसे मर्ज़ी आप डेकोरेट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने विदाउट एनी हेल्प या ऐसा कहीं मैंने डिज़ाइन नहीं देखा था, बट खुद ही दो कलर का मिक्स करके मैं उसको बना रही थी। एक डार्क पिंक थी और एक लाइट पिंक, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे होंगे। तो गाइज़ ये मेरी cake फाइनली बन के रेडी है। अब इसको मैं थोड़ी डेकोरेट करूँगी और ये देखिए मैंने डेकोरेट कर दिया है, इसमें मैंने स्प्रिंकल्स ऐड कर दिया है। तो इतनी प्यारी लग रही थी ये doll, मुझे कट करने का मन बिल्कुल भी नहीं हो रहा था।
तो गाइस फाइनली ये cake बन के रेडी है और आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी cake कैसी लग रही है। और ये मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया है आफ्टर लर्निंग। जब मैंने cake सीखा था तभी बनाया था, उसके बाद ये बहुत दिनों बाद मैं बनाई हूँ, तो मुझे बहुत प्यारा लग रहा है। इनफैक्ट सबको बहुत पसंद आया। इनफैक्ट मेरी सासू माँ ने बोला कि बहुत टैलेंटेड बहू है। सो फीलिंग प्राउड और thank you everyone for your support and love. Bye bye.